इंटरनल मामला है, लेकिन सोनिया गांधी जी तो, तो ये लगी हुई है ना कि उनका बेटा प्राइम मिनिस्टर कैसे हो, लालू जी लगे हुए हैं कि बेटा मुख्यमंत्री कैसे हो, तो इसमें दिक्कत क्या है? गारंटर भी जा रहे हैं साथ में। हाँ, तो स्वाभाविक है, लालू जी के बिना नीतीश जी का क्या रोल है? नीतीश जी बिहार की राजनीति के लिए फैक्टर नहीं है, एकदम स्पष्ट जानिए। लालू जी का है, लालू जी से लड़ लेंगे, ठीक ठाक से लड़ेंगे, आराम से।
विपक्षी एकता की बैठक से पहले बिहार की सियासत पूरी तरीके से गर्म हो चुकी है। ऐसे में आपको बता दें कि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Samrat Chaudhary ने सीधे शब्दों में कह दिया है कि सोनिया गांधी अपने बेटी के चक्कर में लगी हुई हैं कि किसी तरीके से वो प्रधानमंत्री बन जाए, तो वहीं राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव इस चक्कर में हैं कि जो हमारे बेटा यानी तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बन जाए, यानी दोनों अपने अपने स्वार्थ के लिए लगे हुए हैं। लेकिन ये विपक्षी एकता कितना मजबूत होगा ये तो आने वाला वक्त ही बता पाएगा, क्योंकि जिस तरीके से विपक्षी एकता की बैठक में पटना में हुई और अरविंद केजरीवाल ने इस बैठक से पहले, बैठक के बाद जो है तुरंत दिल्ली के लिए रवाना हो गए, लेकिन वहीं बेंगलुरु में जिस तरीके से ये बैठक होने वाली है और ये बैठक दो दिवसीय है, आज शाम को तेजस्वी यादव और बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar और लालू प्रसाद यादव जो है वो निकलेंगे। तो ऐसे में आपको बता दें कि उसको उससे पहले Samrat Chaudhary ने Nitish Kumar पर निशाना साधा और सीधे शब्दों में कह दिया कि Nitish Kumar के लालू प्रसाद यादव के बिना नहीं चल सकते, क्योंकि Nitish Kumar का कोई अस्तित्व बिहार में अब बचा ही नहीं है तो देश में कैसे होगा। प्रधानमंत्री का सपना भले लोग देख रहे हैं, लेकिन प्रधानमंत्री के रेस में कोई नहीं है नरेंद्र मोदी के सामने, क्योंकि नरेंद्र मोदी जो है 24 में भी प्रधानमंत्री बनेंगे, ये दावा पहले ही भाजपा ने ठोक दिया है। वहीं उन्होंने सीधे शब्दों में यहां तक कह दिया कि एनडीए की बैठक में ये तय होगा, कल जो है तमाम जो उनकी जो पार्टियां हैं, घटक दल हैं, वो भी शामिल होंगे। वहीं चिराग पासवान और उनकी, उनके चाचा पशुपति पारस को लेकर जो अनबन चल रहा है, विवाद चल रहा है, वो विवाद जो है वो कहीं विवाद नहीं है, ये साफ शब्दों में जो है Samrat Chaudhary ने कह दिया है। यानी कहीं ना कहीं इस बैठक को लेकर जो विवाद चल रहा है वो विवाद के बीच जो है ये Samrat Chaudhary ने सीधे शब्दों में चाचा भतीजा को लेकर भी जो है स्पष्ट कर दिया कि कोई विवाद नहीं है, सब कुछ ठीक है। और कह सकते हैं कि कल जो एनडीए की बैठक होगी उसमें जो जीतन राम मांझी की पार्टी और राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी यानी पशुपति पारस की पार्टी और चिराग पासवान यानी राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी, तमाम लोग जो है वो इस बैठक में एनडीए में शामिल होंगे। वहीं एक तरफ बेंगलुरु में जो है विपक्षी एकता की बैठक होगी, लेकिन उससे पहले जो है कहीं ना कहीं Samrat Chaudhary ने Nitish Kumar पर निशाना भी साध दिया है, तो वहीं इशारों इशारों में लालू प्रसाद यादव पर भी निशाना साधा है। क्या कुछ कहा Samrat Chaudhary ने, पहले वो आप सुनिए।
इंटरनल मामला है, लेकिन सोनिया गांधी जी तो, तो ये लगी हुई है ना कि उनका बेटा प्राइम मिनिस्टर कैसे हो, लालू जी लगे हुए हैं कि बेटा मुख्यमंत्री कैसे हो, इसमें दिक्कत क्या है? वो जो लालू जी माई समीकरण की बात करते रहे हैं 1990 से, तो पहले तो बूथ कब्जा करके जीत जाते थे, अब तो बूथ कब्जा हो नहीं सकता है। इसलिए लालू जी अब चुनाव जीत नहीं सकते, लड़ेंगे अच्छा। गारंटर भी जा रहे हैं साथ में। हाँ, तो स्वाभाविक है, लालू जी के बिना नीतीश जी का क्या रोल है? नीतीश जी बिहार की राजनीति के लिए फैक्टर नहीं है, एकदम स्पष्ट जानिए। लालू जी का है, Lalu Yadav से लड़ लेंगे, ठीक ठाक से लड़ेंगे, आराम से, कहीं कोई इशू नहीं है।
लगता है कि इसका कुछ दावा किया जा रहा है कि कई दल और जुड़ेंगे यहाँ पार्टियां।
अरे बिहार में क्या फर्क पड़ता है, ममता दीदी क्या को Vote दिलवा देंगी? Nitish Kumar कोई फैक्टर नहीं है, यहाँ 70-30 का लड़ाई होगा, 30% वाला लड़ते रहे जितना दिन लड़ना है।
शरद पवार को लेकर के भी संशय बरकरार।
ये शरद जी तो महाराष्ट्र के नेता है ना, बिहार के नेता थोड़े हैं। कुछ नहीं होना है। देश में फिर से नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में 2024 में फिर से भाजपा की सरकार बनेगी।
एनडीए की भी बैठक है सम्राट जी, उसके लिए क्या सभी सहयोगी दल?
सभी सभी सहयोगी से बात चल रही है और धीरे धीरे स्थिति स्पष्ट भी हो रही है। कल अच्छे से बैठक होगी और देश के प्रधानमंत्री यशस्वी नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में पूरी तरह एनडीए एकजुट होकर 2024 का चुनाव लड़ेगा।
चिराग और पशुपति पारस को लेकर के अभी भी संशय बरकरार।
ये कोई संशय नहीं है, सारे लोगों से वार्ता चल रही है, सारी स्थिति स्पष्ट हो।
आपने सीधे शब्दों में सुना, Samrat Chaudhary ने कहा कि लालू प्रसाद यादव ये चक्कर में है कि हमारा बेटा कैसे मुख्यमंत्री बने, तो वहीं सोनिया गांधी इस चक्कर में है कि प्रधानमंत्री कैसे हमारा बेटा यानी राहुल गांधी कैसे बने। यानी दोनों अपने अपने स्वार्थ के लिए लगे हुए हैं, लेकिन विपक्षी पार्टियां एकजुट कितना सफल होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि जिस तरीके से एक तरफ केजरीवाल जो है, अरविंद केजरीवाल बिना शर्त के इस बैठक में शामिल नहीं हो रहे हैं, क्योंकि पिछले बैठक में भी जो है उन्होंने बैठक में इससे पहले विवाद हुआ, पोस्टरबाजी हुई और बैठक के बाद भी कहीं ना कहीं अरविंद केजरीवाल ने नाराजगी दिखाई। वहीं एनसीपी जो है टूट चुका है, तो कहीं ना कहीं शरद पवार को लेकर भी, भी संशय बरकरार है। तो ये तमाम कह सकते हैं कि विपक्षी पार्टियां भले जुट रही हैं, कई पार्टियां जो है उसमें पटना में 16 पार्टियां थी, 15-16 लगभग, लेकिन अब जो है करीबन 24 से 25 पार्टियां जो है नई पार्टियां जुड़ रही हैं। तो ऐसे में विपक्षी एकजुटता कितनी सफल होगी ये तो आने वाला वक्त ही बता पाएगा। अपने सहयोगी कैमरामैन दिवाकर के साथ बने रहे The HD News के लिए और देखते रहें।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।